नमस्कार, welcome to world affairs. मैं हूं prashant dhawan. Now recently मैंने आपको बताया कि China को हैवी लॉसेज हुए हैं एक्सपोर्ट के रूप में, जब दिवाली में इनके जो प्रोडक्ट्स हैं उनको बायर्स मिले नहीं हैं। ऑल टुगेदर चाइनीज़ मैन्युफैक्चरर्स को बताया जाता है कि सेवन से लेकर एट बिलियन यूएस डॉलर्स का लॉस हुआ है during the Diwali festive season. और अभी भी हमारा फेस्टिव सीजन ऑल टुगेदर ख़त्म हुआ नहीं है। हो सकता है कि न्यू ईयर आते आते इनका जो लॉस है काफ़ी हद तक वाइडन भी हो जाए। Now India में मैंने ये देखा है कुछ स्केप्टिकल लोग हमेशा रहते हैं। स्केप्टिक होता है जो हमेशा शक करता है कि यार ये प्रॉपरली हो रहा है नहीं हो रहा है, इसका इम्पैक्ट क्या होगा। मैंने देखा कुछ लोग यहाँ पर ये कह रहे थे कि हम लोग कभी भी कंप्लीटली China को बॉयकॉट नहीं कर सकते। देखिए, कंप्लीटली बॉयकॉट तो कभी नहीं होगा, कंप्लीटली कोई परफेक्ट दिन नहीं आएगा, कभी परफेक्ट टाइम नहीं होगा। हमेशा जो आपके पास रिसोर्सेज होते हैं उसके हिसाब से आपको ऐड करना होता है। और, और इंडियन पब्लिक ने यहाँ पर ऐड किया एंड we saw कि आत्मनिर्भर दिवाली मनाई गई इस बार। और दूसरी तरफ हमें एक क्वेश्चन यहाँ पर यह भी था कि जो हम कर रहे हैं इसका इम्पैक्ट China महसूस करेगा भी, क्योंकि इनके एक्सपोर्ट्स इतने बड़े हैं। अगर छः सात बिलियन डॉलर्स का लॉस हो भी गया तो क्या ये नोटिस करेंगे? तो मैं बता दूं आपको, बिल्कुल नोटिस कर रहे हैं, अच्छे से नोटिस कर रहे हैं। और अब तो China का जो स्टेट मीडिया है, सरकारी मीडिया, वो यहाँ पर कह रहा है कि अब समय आ चुका है कि इंडिया ये Boycott China ख़त्म करे। और इन्होंने अब एक नई लाइन पकड़ ली है कि देखो, अब यहाँ पे China के लिए प्रॉब्लम ये है, इंडियन जनता काफ़ी हद तक अवेयर हो चुकी है। इसमें बहुत से लोगों का रोल है, मैं कहूँगा सोशल मीडिया पे और जगह भी। China पे काफ़ी वीडियोस बनी हैं, China पे काफ़ी आर्टिकल्स लिखे गए हैं। जिस तरीके से China हर्ट करने की कोशिश करता है India को इंटरनेशनली, ये बात आम आदमी तक पहुंच गई है अच्छे से आज के समय। तो लोग तो धीरे धीरे in the future Chinese product से दूर ही होते जाएंगे और जैसे जैसे Boycott China सक्सेसफुल होगा लोग और इसको फॉलो करेंगे। तो अब China ने पकड़ी है नई लाइन। ये अब कह रहे हैं इंडियन गवर्नमेंट को कि ऑल टुगेदर अपनी इकोनॉमिक पॉलिसीज चेंज करो और अपनी मार्केट ओपन करो RCEP join करके। लिटरली इन्होंने यहाँ पर यह कहा है। यहाँ पर आप देख पाओगे ग्लोबल टाइम्स का आर्टिकल है। ये लोग यहाँ पर अगेन मैं आपको ये कहूँगा, जब भी ग्लोबल टाइम्स के आर्टिकल में लिखा होता है ना बाय ग्लोबल टाइम्स, तो मतलब इसका यहाँ पर ये है कि ग्लोबल टाइम्स की जो कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ China से जुड़ी हुई जो इनकी टीम है, ये खुद ही ये आर्टिकल टाइप करती है। जब यहाँ पर किसी आदमी का नाम होता है तो आप कह लीजिए वो एक ओपिनियन पीस है। तो लिटरली China का जो सरकारी मीडिया है एज ए टीम यहाँ पर कह रहा है कि अब समय आ चुका है कि नई दिल्ली रिकंसिडर करे अपनी एंटी China इकोनॉमिक पॉलिसीज, क्योंकि अब इनको दर्द हो रहा है और दर्द बढ़ता रहेगा। मैं आपको ये बता रहा हूँ, in the future world economy में कंजम्पशन के नाम पर सबसे ज़्यादा अट्रैक्टिव कंट्री होने वाली है इंडिया। आपको क्या लगता है कि यूके के पीएम बार बार हमको क्यों कहते हैं कि Free trade एग्रीमेंट साइन कर लो और इसराइल चाहता है कि एफटीए साइन कर लो? सबको पता है इंडिया की जो कंजम्पशन स्टोरी है ये बहुत ज़्यादा बड़ा जंप मारेगी। इंडिया बहुत ही बड़े स्केल पर कंज्यूम करेगा गुड्स को, सर्विसेज को इन द फ्यूचर. तो इस मार्केट से सब लोग फ़ायदा उठाना चाहते हैं। और China को ये बात भी पता है कि जो इन्होंने किया है स्ट्रेटेजिकली और तरीके से भी, ये बात इंडियन पब्लिक तक पहुंच चुकी है। अब इंडियन पब्लिक इनके प्रोडक्ट्स इग्नोर ही करेगी। तो अब ये यहाँ पर कह रहे हैं कि नीड यहाँ पर यह है कि अब फाइनली इंडिया वापस regional comprehensive economic partnership RCEP को ज्वाइन करे। तर्क यहाँ पर ये लोग ये दे रहे हैं कि देखो India China का trade बढ़ना ही है, हम दोनों कंट्रीज़ का trade कम हो नहीं सकता। अभी रिसेंटली हमने देखा कि हंड्रेड बिलियन डॉलर्स का माइलस्टोन हम रीच कर चुके हैं। और मैं आपको एक बात बताऊं, ये China के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आज के समय China हमारा नंबर टू ट्रेडिंग पार्टनर है यूएसए के पीछे, तो हम भी ज़रा पीछे नहीं है China के लिए। China के जो टॉप टेन ट्रेडिंग पार्टनर्स हैं उसमें इंडिया आ चुका है और जिस लेवल का ये trade सरप्लस एंजॉय करते हैं ना, तो आप कह लीजिए India China के टॉप फाइव ट्रेडिंग पार्टनर्स में आता है आउट ऑफ शेयर प्रॉफिट। क्योंकि बाकी कंट्रीज से जब ये एक्सपोर्ट करते हैं, इंपोर्ट करते हैं, तो वहाँ पे इतनी अर्निंग नहीं होती, उतनी कमाई नहीं होती जितना इंडिया के साथ trade करके होती है। और हंड्रेड बिलियन डॉलर्स अभी से ही पहुँच जाना बहुत बड़ी बात है। दो हज़ार पच्चीस तक पॉसिबिलिटी है कि ये trade 150 बिलियन या इवन 200 बिलियन तक भी पहुंच सकता है। हम लोग 115 बिलियन का trade तो सिर्फ यूएई के साथ करने का सोच रहे हैं, तो China के साथ trade बढ़ सकता है इन द फ्यूचर. मगर हम लोग ये चाहेंगे कि जो trade बढ़े उसमें ज़्यादा पोर्शन हो कि इंडियन एक्सपोर्ट ज़्यादा जाए China को, ना कि उनके एक्सपोर्ट्स आए हमारे देश में। और इसी बात को लेकर China काफ़ी हद तक चिंतित है। इन्होंने यहाँ पर यह कह दिया है कि इंडिया का जो मेड इन इंडिया कैंपेन है, ये इनके हिसाब से, जो इनके आर्टिकल में लैंग्वेज लिखी हुई है, इनके हिसाब से पहली बात तो फेल कर चुका है। ऑब्वियस सी बात है, इंडिया में कोई भी आदमी जो रहता है या फिर इंडिया में जो निवेश भी करता है या बाहर से भी इंडिया को देखता है, उसको एक बात तो पता है कि मेक इन इंडिया चल चुका है। मेक इन इंडिया के अंडर सैमसंग की कई फैक्ट्रीज ओपन हो रही है इंडिया में, वेरियस और मोबाइल फ़ोन फैक्ट्रीज ओपन हो रही है, सेमीकंडक्टर को मैन्युफैक्चर करने की हम यहाँ पर बात कर रहे हैं। टेस्ला खुद इंडिया आना चाहता है। ये बात किसी ने कई साल पहले सोची नहीं थी कि टेस्ला इंडिया में कार्स को मैन्युफैक्चर करना चाहेगा। और तो और अब हमने ये भी देखा है कि एप्पल का जो आईफोन 12 है ये भी मेक इन इंडिया हो चुका है, ये भी इंडिया में मैन्युफैक्चर हो रहा है। अब अगेन किसी को कमियां निकालनी है कि ये पार्ट वियतनाम से आया है, ये China से आया है, ये कहीं से आया है, कभी भी कोई चीज़ परफेक्ट होगी नहीं। धीरे धीरे आप प्रोग्रेस करते हैं तो हर जगह आप अगर देखोगे make in India has been a success, चाहे डिफेंस इंडस्ट्री हो और जगह हो, मेक इन इंडिया ने जेन्युइन तरीके से जॉब्स भी क्रिएट किए हैं और इकोनॉमी को भी सपोर्ट किया है। मगर ऑब्वियसली China यहाँ पर डिमोरलाइज करना चाहेगा, यही चाहेगा कि पहली बात तो अपना ये बात ये रखें कि इंडिया की जो भी स्ट्रेटजी थी फेल कर गई, चलो अब वापस आके ना ये जो Free trade एग्रीमेंट है जिसके अंडर चाइनीज कंपनीज को बिल्कुल ओपन एक्सेस मिल जाएगा इंडियन इकोनॉमी का, ये साइन कर लो। Regional comprehensive economic partnership basically एक multi country free trade agreement है जिसे इंडिया ने साइन करने से कर दिया था मना। और सिंस अब और जगह से China को एंट्री मिल नहीं रही इंडियन मार्केट में, क्योंकि हमने पहली बात तो इनके जो प्रोडक्ट्स हैं काफ़ी जगह उन पर लगा रखे हैं कस्टम्स, फिर लोग भी कम परचेज कर रहे हैं इनके प्रोडक्ट्स को। तो अब China यही गुहार लगा रहा है कि जो रीजनल कॉम्प्रहेंसिव इकोनॉमिक पार्टनरशिप है इसको वापस साइन करना होगा इंडिया को, और वापस जो अपनी एंटी China इकोनॉमिक पॉलिसी है इसको रिकंसिडर करना होगा। मगर China की देखो प्रॉब्लम यहाँ पर यह है कि ये लोग चाहते हैं कि स्ट्रैटेजिक तरीके से ये इंडिया को हर्ट करते रहें और साथ ही साथ इंडिया की जो लुक्रेटिव मार्केट है उसका एक्सेस इनको मिलता रहे।
जो पॉसिबल है नहीं, क्योंकि एक तरफ आप अगर देखो तो ये पाकिस्तान को ओपनली सपोर्ट करती है इंडिया के अगेंस्ट। अब तो देखो मैं कहूँगा ये बात बिल्कुल ओपन हो चुकी है कि China किसी भी हद तक जाएगा पाकिस्तान को सपोर्ट करके इंडिया को हर्ट करने के लिए, क्योंकि रिसेंटली आपको पता होगा कि इंडिया ने अफगानिस्तान के इशू को लेकर एक मीटिंग रखी है। पहले पाकिस्तान ने कहा कि ये लोग अटेंड नहीं करेंगे, अब China ने भी सेम बात कह दी कि नहीं हम इसको अटेंड नहीं कर पाएंगे शेड्यूलिंग इश्यूज की वजह से। तो रीज़न थोड़ा सा डिफरेंट दिया है, मगर सीधा पाकिस्तान की लाइन यहाँ पर टो करी है। तो देखिए मेरे हिसाब से इंडिया के सामने जो रास्ता है बिल्कुल क्लियर है। trade अगर हमको करना है तो हमको देखना चाहिए दो क्वाड्स की तरफ। एक तो जो क्वाड हम बना चुके हैं यूएस, ऑस्ट्रेलिया, जापान के साथ, दूसरा जो क्वाड हम अभी रिसेंटली बना चुके हैं यूएई, इजराइल, यूएसए के साथ। ये जो दो क्वाड्स हैं यहीं पर इंडिया को अपना जो प्राइमरली trade है ये एक्सपेंड करना होगा और धीरे धीरे जितने ज़्यादा हम आत्मनिर्भर बनेंगे, जितनी China पे डिपेंडेंसी कम करेंगे, उतना ही लॉन्ग टर्म में प्रेशर इन पे आएगा। और तब तक के लिए मैं आप सबको यही कहूँगा, मेक इन इंडिया को सपोर्ट करिए, इंडियन मेड जो प्रोडक्ट्स हैं ज़्यादा से ज़्यादा परचेज करने की कोशिश करिए। ये मत सोचिए कि अंदर कौन सा पुर्जा कहाँ से लगा है, धीरे धीरे और मेक इन इंडिया और स्ट्रांग होता जाएगा। परफेक्ट दिन का वेट मत करिए, जो आपके पास अभी के लिए रिसोर्सेज हैं, जो आपके पास अपॉर्चुनिटी है, make the best of it. और फाइनली यहाँ पर मैं ये भी ऐड कर दूं कि अगर आप प्रॉपरली यूपीएससी एग्जाम की तैयारी करना चाहते हैं तो सिंपली जाओ कमेंट सेक्शन में और यहाँ पे आपको मिलेगा ये लिंक यूपीएससी कॉम्बो पैक, यहाँ पे आप कर सकते हैं परचेज, जिसके अंडर आप UPSC prelims, mains, optional, optional of course जो भी आपकी चॉइस का होगा, history, geography, political science, whichever you choose, ये आप परचेज कर सकते हैं इन अ कॉम्बो पैकेज, जिसमें आपके फिफ्टीन थाउजेंड रुपीज़ बचेंगे, क्योंकि आप ये सारे कोर्सेज अलग अलग परचेज करोगे तो you will have to pay more. Combo package में सेविंग होती है। उसके अलावा अगर आपके पास अभी टाइम है, अगर आपके पास अभी दो तीन साल है, आराम से प्रिपेयर करना है फॉर यूपीएससी, तो आप चौबीस से लेकर जो छत्तीस महीने का कोर्स है ये भी कर सकते हैं परचेज। मगर जो प्राइसेस यहाँ पर लिखे हैं, you do not have to pay these prices. Simply यहाँ पे कोड यूज़ करो P D ten and the prices will fall. सीधा टेन परसेंट का यहाँ पे आपको डिस्काउंट मिलेगा। So use the code P D ten and save money. So इसी नोट के साथ ये है वीडियो का अंत। Thank you for listening and as always God bless you all.